राजधानी दिल्ली को किसानों ने तीन तरफ से घेर रखा है और लगातार कृषि बिल के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं। इसी क्रम में हमारे साथ बात करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के पूर्व विधायक Rameshwar Chaurasiya मौजूद हैं। कैसे देखते हैं जो किसान आंदोलन इस वक्त हो रहा है सर उसको?
देखिए, जो किसान आंदोलन हो रहा है, सरकार बात भी कर रही है, उनकी बात सुनने को भी तैयार है, लेकिन यस नो में कोई बात होती नहीं। अब पहले संशोधन की मांग हो रहा था, वो भी सुनने तैयार है, लेकिन आप ध्यान दीजिएगा, ये सारे किसान मैक्सिमम Punjab के लोग ही क्यों बैठे हैं? देखिए, इस देश में शुरू से ही Punjab में जो msp है वो लागू तो पूरे देश में है, लेकिन Punjab में पचासी से नब्बे प्रतिशत लोग msp में सरकार को दे देते हैं धान, और वो msp में डायरेक्ट किसान नहीं देते हैं। जो मंडी वहाँ है, जो अड़हतिया होते हैं वहाँ, उनका वो ले लेते हैं कम दाम पर और msp में वो दे देते हैं। तो Punjab का जो प्रोडक्ट है पूरा चला जाता है msp पे। उतना ही नहीं, बाहर के प्रोडक्ट्स भी, बाहर के भी किसानों के फसल जो है गेहूं और धान, वो भी msp में Punjab जाके बिक जाता है। दिक्कत यहाँ आ रही है कि पूरे देश के किसान क्यों नहीं इस पर आंदोलन कर रहे हैं। देखिए, सवाल यहाँ है कि एक उदाहरण आपको दे रहे हैं, Bihar में ले लीजिए। Bihar में पीडीएस सिस्टम में बांटने के लिए चाहिए आपको 36 लाख मीट्रिक टन राइस, इसका मतलब करीब करीब साठ पैंसठ लाख मीट्रिक टन धान, और गेहूं चाहिए 20 लाख टन। लेकिन सरकार पिछले बार खरीदी कितना? 20 लाख टन धान खरीदी, मतलब 13 लाख टन चावल। बाकी कहां से आता है? बाहर से। अगर अपना पीडीएस सिस्टम के लिए यहां के किसानों से एक करोड़ मीट्रिक टन धान पैदा हो रहा है, अगर सरकार साठ पैंसठ भी खरीद ले तो पीडीएस सिस्टम में जितनी जरूरत है उतना तो Bihar से मिल जाएगा। इसका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट Bihar का बचेगा, पूरे देश का इसमें भला होगा, जो पेट्रोल डीजल का दाम लगता है वो बच जाएगा, कॉस्ट बचेगा। इसी तरह उत्तर प्रदेश, अब जैसे मध्य प्रदेश आप देखिए, पूरे पीडीएस में क्या क्या बफर स्टॉक Punjab से भी ज़्यादा इस बार गेहूं मध्य प्रदेश ने खरीदा, तो Bihar क्यों नहीं खरीद सकता, उत्तर प्रदेश क्यों नहीं खरीद सकता? हालांकि उत्तर प्रदेश ने शुरू किया है, वो भी खरीदने लगा। तो पूरे देश में ईमानदारी से अगर पीडीएस सिस्टम में ले लिया जाए तो कहीं किसानों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दूसरी बात, ये जो कहा जा रहा है कि msp समाप्त कर देगी, केंद्र सरकार कैसे समाप्त कर सकती है? आप देखिए, पचासी करोड़ लोगों को पीडीएस में देना देना पड़ता है। उन पचासी करोड़ लोगों के लिए जो राशन देना है सरकार को, उतना तो सरकार को लेना ही पड़ेगा, वो कैसे समाप्त कर सकती है? तो ये भ्रम की स्थिति, भविष्य की स्थिति को लेकर के किसान अन्नदाता है कर रहे हैं, तो ये ठीक नहीं है। मुझे लगता है कि जो भड़काने वाली ताकतें हैं, चाहे वो जो भी हो, पॉलिटिकल है, नॉन पॉलिटिकल है, उनसे बचना चाहिए। और किसानों, जब सरकार तैयार है तो किसानों को आ, अपने मसले को रख करके ऐसी बातें करनी चाहिए कि दो कदम तुम बढ़ो, दो कदम हम बढ़े, ताकि उसका सॉल्यूशन निकल जाए। अड़ियल रवैये से कोई सॉल्यूशन निकलता नहीं है। और केंद्र सरकार का जो ये बिल है, मैं तो कहता हूँ कि Bihar बाकी प्रदेशों के लिए, उनके लिए भी अच्छा है। आप बताइए, हमारा लोकल में अगर एग्रो इंडस्ट्री खुल जाता है तो किसानों को तो और फायदा होगा। दूसरी बात, आप कहते हो कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कर लेगा, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में क्या कर लेगा? सपोज कीजिए मार्केट में आज गेहूं बीस रुपये किलो है, ब्रिटानिया फैक्ट्री को गेहूं चाहिए, आ गेहूं थोड़ा बहुत नहीं चाहिए, ठीक है। चिप्स बनाना है आलू, तो जो चिप्स बनाती हैं कंपनियां उनको आलू चाहिए। अगर वो किसानों से कांटेक्ट कर लेता है कि भाई महंगा हो या सस्ता, अगर आप तुमको पड़ता है तो बीस या पच्चीस रुपये गेहूं मैं खरीद लूंगा, किसान पैदा करता है उसका गेहूं वहीं से पच्चीस रुपये बिक गया तो क्यों msp में बेचने जाएगा? तो ये तो कुछ चीज़ें बहुत अच्छी है। अब Bihar जैसे स्टेट के लिए, यूपी जैसे स्टेट के लिए हमारे यहाँ गोडाउन नहीं है, हमारे यहाँ वो जो बोलते हैं कोल्ड स्टोरेज नहीं है। अगर बाहर के लोग ही हमारी ज़मीन पर कोल्ड स्टोरेज बना दें, रेंट पर लेकर के ये अपने स्टोरेज बना दें, गोडाउन बना दें, तो किसान वहाँ भी अपना फसल रख सकता है या महंगाई के सीजन में बेच सकता है, तो किसानों की इनकम बढ़ेगी। तो केंद्र सरकार, मुझे तो लग रहा है कि ये जो बिल है इसको समझने की ज़रूरत है और समझाने की ज़रूरत है। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी के लोग जगह-जगह मीटिंग करके इसको समझा रहे हैं, ये अच्छी बात है, केंद्र के मंत्री भी समझा रहे हैं। हमें थोड़ी सी इसमें लगा कि अब किसानों की जो मांगे, हो सकता है थोड़ी गलती हुई या जो भी हुई, अगर इसको पहले ये कर लिया गया होता, बिल लाने के पहले, वहाँ जो अपोजिशन पार्टी के लोग सवाल उठा रहे हैं वहाँ ये सवाल उठाए होते, एक महीना डिले ही होता, तब भी काम चल सकता था। तो मुझे लगता है कि किसानों को आगे बढ़ कर के, सरकार को आगे बढ़ कर के अन्नदाताओं से बात भी करनी चाहिए, इसका तुरंत सॉल्यूशन निकालना चाहिए।
जिस तरीके के शब्द जो अब हैं कई केंद्रीय मंत्री द्वारा उठाए गए हैं, किसानों को लेकर अभद्र भाषाओं का प्रयोग किया गया, खालिस्तान जैसे शब्दों का जिक्र किया गया, क्या वाजिब है किसान के लिए?
देखिए, मैं इससे सहमत नहीं हूँ, क्योंकि किसानों को इस एंगल से नहीं देखना चाहिए। हर आंदोलन देखिए होता है तो कुछ शरारती तत्व आ जाते हैं। अब उन शरारती तत्वों को लेकर के पूरे आंदोलन को बदनाम करना ठीक नहीं है। किसी का भी आंदोलन है, भारतीय जनता पार्टी भी करती है, congress भी करती है, जेएनयू का भी आंदोलन होता है, बाहर भी होता है। आप देखते हैं जो बात चलती है, टुकड़े टुकड़े गए, एनसीए का हुआ, लोग आ जाते हैं। इसका ये मतलब है नहीं कि सारा आंदोलन खराब है, कुछ लोग आ सकते हैं, कुछ लोगों को प्लान किया जा सकता है, तो इससे किसानों का कोई लेना देना नहीं है। किसान के नेता इसको साफ कर चुके हैं। तो मुझे लगता है कि जिम्मेवार लोगों को इस तरह के भाषा का प्रबंध प्रयोग नहीं करना चाहिए, चाहे वो सरकार में हो चाहे अपोजिशन में हो।
अब अपोजिशन की बात आप कर रहे हैं, कैसे देखते हैं जो मौजूदा राजनीतिक परिप्रेक्ष्य है, जिस पार्टी से आपने चुनाव लड़ा उसको बी टीम अब बताया जा रहा है भारतीय जनता पार्टी का, और जेडीयू भी कहीं ना कहीं बी टीम बता रही है भारतीय जनता पार्टी का।
देखिए, मैं तो खैर भारतीय जनता पार्टी में ही था, चुनाव लड़ा लोजपा से। अब कोई बी टीम बताए, सी टीम बताए, इन सब हल्के शब्दों के लिए मेरे पास कोई जवाब नहीं होता, किसी व्यक्ति का मैं जवाब नहीं देता। लेकिन जहाँ तक यथार्थ आप बोल रहे हैं, ये बात तो तय है कि रामविलास से बीमार थे, उनके पुत्र राष्ट्रीय अध्यक्ष थे चिराग पासवान जी, सांसद भी हैं और पार्लियामेंट्री बोर्ड के अध्यक्ष भी हैं, तो उनको पूरी जिम्मेवारी है उनकी। वो कैसे चुनाव लड़ेंगे, क्या करेंगे, कैसे गठबंधन करेंगे। आप देखिए पिछले लोकसभा में तो हमारा गठबंधन था, हाँ पिछले विधानसभा में हमारा लोजपा से ही गठबंधन था भाजपा का, जदयू से नहीं था। फिर भी जदयू के साथ सरकार बनाई बाद में। और लोकसभा के समय जो हेल्दी गठबंधन हुआ, वो दो सांसद थे हमारे, 22 थे, तब भी 50-50, और लोजपा छह सीटों पर लड़ी, एक राज्यसभा उनको दिया गया। उस हिसाब से भी अगर समझौते हो जाते, समझौते रोज नहीं होते हैं। कोई आप नियम बनाते हैं तो विधानसभा लोकसभा में लागू होता है। आप अपने हिसाब से, अपनी सुविधा से नियम बनाएं, अपने अहंकार में नियम बनाएं, तो उसका परिणाम यही होता है। और लोजपा अगर उस नियम के तहत होता है तब आधी आधी सीटें हम लड़ लेते हैं, जो लोजपा के हिस्से में वो लड़ जाता है, तो आज NDA 200 के पार होता। लेकिन आप फक्र कीजिए कि अगर नहीं ये हो रहा था तो मुख्यमंत्री के जीत के चलते नहीं हो रहा था, भाजपा का कोई जीत नहीं था, मुख्यमंत्री के जीत के चलते नहीं हुआ। तब लोजपा ने पहले ही दो तीन महीना पहले ही घोषणा कर दिया था कि हमारा गठबंधन केंद्र में भी भाजपा के साथ है, Bihar में भी लोकसभा में भाजपा के साथ है, लेकिन अब जेडीयू के साथ हमारा गठबंधन नहीं होगा उनके अड़ियल रवैये के चलते, और हमारा गठबंधन विधानसभा में पहले भी जेडीयू के साथ नहीं था, तो हम जेडीयू के खिलाफ कैंडिडेट उतारेंगे, भाजपा के खिलाफ नहीं उतारेंगे। ये तो स्पष्ट था। अब उसमें आपको लग रहा है कि लोजपा के चलते आप हारे, तो ये तो आपको सोचना है, हारे आप तो सही है, लोजपा के चलते हारे। तो लोजपा ने कहा कोई धोखेबाजी तो की नहीं, उसने तो पहले ही कह दिया था कि हम भाजपा के खिलाफ नहीं, भाजपा के साथ हम केंद्र में गठबंधन है, हम जदयू के खिलाफ लड़ेंगे। और जहां तक गठबंधन लड़ने का सवाल है, देखिए जदयू का गठबंधन तो भाजपा के साथ Bihar में है, लेकिन विधानसभा में झारखंड में लड़े कि नहीं, आज ये बंगाल में लड़ने की तैयारी कर रहे हैं कि नहीं अलग से, तो इनका भी गठबंधन तो Bihar तक ही सीमित है, बाहर तो है नहीं। तो लोजपा का गठबंधन तक केंद्र में हमारे साथ था, इनके साथ तो नहीं था। तो ये दो हज़ार के पंद्रह के चुनाव में विधानसभा में हमारे साथ था, इनके साथ नहीं था, ये तो अलग लड़े थे। तो इसमें लोजपा को दोष दें और भाजपा को दोष दें तो मुझे कतई ये ठीक नहीं लगता है। अगर इसका ठिकरा मरना चाहिए तो जदयू पे, जदयू के पहले सोचना चाहिए था।
तो रामेश्वर जी, क्या मान लिया जाए कि जो इस वक्त NDA का गठबंधन है केंद्र में, उसमें लोजपा हिस्सेदारी है?
तो लोजपा तो है ही, अभी लोजपा तो गठबंधन से कभी बाहर हुआ नहीं है। ऐसे तो कोई न्यूज हमने देखा नहीं कि लोजपा गठबंधन से बाहर है, किसी ने बोला भी नहीं।
और केंद्र में आ, मरते दम तक रामविलास जी तो मंत्री थे ही, उसके बाद तो केंद्र में एक्सपेंशन हुआ नहीं और नहीं भारतीय जनता पार्टी ने लोजपा को बाहर निकाला है। तो ये तो हम नहीं तय कर सकते, ये तो भारतीय जनता पार्टी तय करेगी और लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष का ये काम है कि क्या वो डिसीजन लेते हैं। लेकिन अभी तक तो मैं मैं जहाँ तक मैं समझ रहा हूँ और आप भी देख रहे हैं कि गठबंधन तो है ही।
Bihar भाजपा के लोग सार्वजनिक मंच पे या फिर अपने पार्टी के जो भी कार्यक्रम होते हैं उसमें अगर ये सवाल रखा जाए कि लोजपा आपका केंद्र का हिस्सेदार है या नहीं, तो कुछ बोलने से परहेज करते हैं। क्या Nitish कुमार का यह है?
नहीं, इसमें देखिए, इसमें बोलने की बात ही नहीं है। लोकसभा में हिस्सेदारी में चुनाव भी लड़े हैं और लोकसभा में हिस्सेदारी में जदयू भी चुनाव लड़ी है और लोजपा भी लड़ी है, लेकिन जदयू के लोग केंद्र में मंत्री नहीं बने, जिस कारण नहीं बने वो अलग विषय है, वो प्रधानमंत्री जी का प्रेरोगेटिव है, विशेषाधिकार है। लेकिन लोजपा के स्टालवर्ट रामविलास जी मंत्री थे, अपने अंतिम समय तक मंत्री थे, मंत्री रहते ही उनका असामयिक निधन भी हुआ। हा? तो इसमें ये कह देना कि नहीं है तो भाजपा के लोग क्या बोलेंगे, वो तो है ही। अभी डिसीजन हुआ नहीं, आगे क्या डिसीजन होगा ये तो भविष्य के गर्त में है, इसीलिए अभी तो गठबंधन में है।
तो ये थे पूर्व भारतीय जनता पार्टी के पूर्व विधायक Rameshwar Chaurasiya और बेबाकी से हमारे हर एक सवालों का इन्होंने जवाब रखा है, चाहे वो किसान आंदोलन की बात हो या फिर Bihar से लेकर केंद्र तक NDA गठबंधन की। तमाम खबरों के लिए बने रहे First Bihar के साथ। धन्यवाद।